इस रिव्यू के स्पॉन्सरर्स हैं आप यानी मेरी ऑडियंस, और मैं किसी ब्रांड का स्पॉन्सर्ड कंटेंट अपने चैनल पे नहीं चलाता, क्योंकि मैं अपने रिव्यूज़ के अंदर अच्छी अच्छी बातें बोलने के बजाय अनकंफर्टेबल ट्रूथ ही बोलना पसंद करता हूं। मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब और ज्वाइन करें मेरे चैनल को। क्या दो टीवीज़ के side by side comparison video के अंदर आपको टीवी की पिक्चर क्वालिटी पता चलती है? और क्या दो साउंड बार्स के Sound Test के अंदर आप ऑडियो क्वालिटी को जज कर पाते हैं? इसका जवाब थोड़ा मुश्किल है क्योंकि आपको कोई बताता नहीं, लेकिन आज मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। हेलो दोस्तों, welcome to my channel VM1। मेरा नाम है विनीत और आज का वीडियो बहुत ज़बरदस्त इंफॉर्मेटिव होने वाला है, इसका कोई पार्ट मिस मत करिएगा। दोस्तों, हो सकता है आप मेरी इस वीडियो में बताई गई बातों से अग्री ना करें एंड that's completely okay. आप अपने थॉट्स मुझसे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं, लेकिन वीडियो स्किप करके देखने के बाद आप उनसे वो सवाल मत पूछिएगा जो मैं ऑलरेडी वीडियो में बता चुका हूं। जब भी आप दो टीवीज का कंपैरिजन वीडियो देखते हैं तो उसमें तीन फैक्टर्स काम करते हैं। नंबर 1, दोनों टीवीज का ब्राइटनेस लेवल। नंबर 2, कैमरा किस क्वालिटी में वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा है। और नंबर 3, जिस भी डिवाइस यानी फोन के अंदर आप देख रहे हैं उसकी स्क्रीन क्वालिटी। ओ, शायद मैं टीवी की पिक्चर क्वालिटी बताना ही भूल गया। नहीं, मैं कुछ नहीं भूला, क्योंकि टीवी की पिक्चर क्वालिटी आपको किसी भी वीडियो में पता ही नहीं चलती। इसको प्रूव करने से पहले आपको मैं पहले बताए गए पॉइंट्स को थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूं। पॉइंट नंबर 1, किसी भी टीवी की ब्राइटनेस लेवल अगर ज्यादा है और कंट्रास्ट रेशियो अगर बेटर है तो वो दूसरे टीवी से हमेशा बेटर लगेगा और आप दूसरा टीवी कभी भी लेना पसंद नहीं करेंगे। ज्यादातर वीडियोस रिकॉर्ड होते हैं 1080p यानी फुल HD में, मान लीजिए एक अच्छे कैमरा DSLR से, लेकिन उस DSLR का कलर गैमेट और डायनामिक रेंज बिल्कुल अलग होता है वीडियो में दिखने वाले टीवी की डायनामिक रेंज और कलर गैमेट से। टीवी आपको दिखा रहा है 1 बिलियन कलर्स और कैमरा रिकॉर्ड 1 मिलियन भी नहीं कर पा रहा है। और मजे की बात यह है कि आप उस वीडियो में टीवी पे 4K video चलते हुए देखते हैं, तो बताइए कितने कलर्स दिखेंगे आपको और क्या आप असली में पिक्चर क्वालिटी को जज कर पाएंगे? असल बात यह है दोस्तों कि आप वीडियो के अंदर 8 बिट पैनल को ज्यादा पसंद करेंगे और 10 बिट आपको कम पसंद आएगा in most of the cases. और आप देखते कहां हैं इन वीडियोस को? अपने फोन में। अब आपको कलर गैमेट और डायनामिक रेंज के बारे में पता है, तो क्या आप बता सकते हैं कि आपके फोन की कलर गैमेट और डायनामिक रेंज क्या है? कोई बताता नहीं और आप पूछते ही नहीं। चलिए छोड़िए, अब आपको दिखाता हूं प्रूफ। दोस्तों, मैंने अपनी स्टोरीज के अंदर आपसे पूछा था कि इनमें से किसकी पिक्चर क्वालिटी बेस्ट है। जवाब में आपने मुझे बोला 1, 2 और 3, तीनों ऑप्शंस। और ये इसलिए हुआ क्योंकि आप सभी के फ़ोन्स की स्क्रीन क्वालिटी अलग है।
और अब ये वीडियो देखिए, दोनों ही टीवीज़ के अंदर 4K videos चल रहे हैं। बताइए किस टीवी की पिक्चर क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है, क्या आप बता सकते हैं? आप इन दोनों में से कोई भी टीवी चुन लीजिए और वो जवाब गलत ही होगा, क्योंकि वीडियो में देखने में दोनों ही टीवीज़ बिल्कुल बराबर हैं, लेकिन रियल लाइफ में ऊपर वाला टीवी ज़्यादा बेटर है क्योंकि उसमें फुल एरे बैकलाइटिंग और डिमिंग है। तो क्या करना चाहिए आपको? Side by side comparison videos नहीं देखना चाहिए, क्योंकि वो मेरे पास तो आपको मिलेंगे नहीं और वो आप जानते ही हैं क्यों। लेकिन आपको देखने चाहिए क्योंकि जहां पे आप वो वीडियोस देखेंगे वो भी एक्सपीरियंस रिव्यूअर्स हैं और आपको टीवी का डिज़ाइन और उसके features वहीं पे पता चलेंगे, क्योंकि वो मैं नहीं दिखा पाऊंगा। चलिए अब बात करते हैं एक Sound Test की। Sound Test में चार इंपॉर्टेंट फैक्टर्स काम करते हैं। माइक्रोफोन जो उस ऑडियो को रिकॉर्ड कर रहा है उसकी क्वालिटी, माइक्रोफोन जहां पे ऑडियो को रिकॉर्ड कर रहा है उसकी क्वालिटी, रूम के अकूस्टिक्स और जिस स्पीकर पे आप सुन रहे हैं उसकी क्वालिटी। ज्यादातर माइक्स ओमनी डायरेक्शनल होते हैं जो हर तरफ से आने वाली आवाज को कैच करते हैं, जैसे फैन, एसी, यहां तक कि सांस की आवाज भी। इसीलिए मैं अपने वीडियोस को मिडनाइट में शूट करता हूं बिना फैन और एसी के, ताकि आपको ऑडियो अच्छी मिले। लेकिन मेरी आवाज सिर्फ एक ही फ्रीक्वेंसी पे ट्रैवल करती है और म्यूजिक में कई फ्रीक्वेंसीज होती हैं, तो क्या वो माइक हर फ्रीक्वेंसी को उसी तरह से कैच करता है? सिर्फ जो माइक्स म्यूजिक इंडस्ट्री में यूज होते हैं, जहां पे प्रॉपर स्टूडियो सेटअप होता है, चारों तरफ अकूस्टिक पैनल्स लगे होते हैं, प्रॉपर रिसीवर्स होते हैं ऑडियो को रिसीव करने के लिए, वो ही रिकॉर्ड कर सकते हैं म्यूजिक को प्रॉपरली। और वो सेटअप मुझे नहीं लगता कि किसी भी यूट्यूबर के पास आज की डेट में है, और इसीलिए आपको प्रॉपर म्यूजिक या ऑडियो टेस्ट कभी नहीं मिल पाता। इसको समझाने के लिए आपको थोड़ा सा पोर्शन दिखाता हूं अपने पिछले वीडियो के ऑडियो टेस्ट का। इस Sound Test में म्यूलो ब्लॉपॉ से ज्यादा अच्छा साउंड कर रही है, क्योंकि मैंने म्यूलो को 100% वॉल्यूम पे रखा है और ब्लॉपॉ को 60% पे, और ये मैंने इसलिए करा ताकि दोनों का ऑडियो लेवल बिल्कुल सेम रहे। अगर मैं ब्लॉपॉ का ऑडियो लेवल थोड़ा सा भी और बढ़ाता तो ऑडियो में डिसॉर्शन आ जाती, कुछ ऐसे।
इससे आपको समझ में आ गया होगा कि किसी भी दो साउंड बार या दो होम थिएटर्स का फेयर ऑडियो टेस्ट कंपैरिजन कभी भी वीडियो में नहीं हो सकता। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, लेकिन हाँ, आपके लिए एक न्यूज़ है। VU premium, ultra और सिनेमा का स्टॉक बहुत जल्दी आने वाला है और मैं इंस्टाग्राम, ट्विटर और यूट्यूब कम्युनिटी सेक्शन पे पोस्ट करके आप सभी को बताऊंगा जैसे ही स्टॉक आएगा। और अगर आप टीवी अभी लेना चाहते हैं तो मैं अपने रिकमेंडेड टीवीज़ की लिस्ट को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप उसे ज़रूर चेक करिए। और कैसा लगा आपको ये वीडियो बताइएगा ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूँगा आपके थॉट्स। और मैं आपको मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी। Thank you very much.